सब्सक्राइब दोस्तों मैं थोड़ा सरेंदा अपने यूटूब चैनल ते बहुत-बहुत स्वागत करदा हैं दोस्तों सी अज दे इस वीडियो वेच शोशल साइंस हिस्ट्री दा चैप्टर नंबर पांच क्लास टेंथ जिस दा नाम है गुरू गोविन साहेब जीदा जीवन खाल से दी सरजना अते शक्षियत वेरी वेरी इंपोर्टेंट चैप्टर है तो फ्रेंट्स वीडियो शुरू करने तो पहला अगर तो सी इस चैनल दे नावे हैं जो आज तक चैनल नो सब्सक्राइब ने किता प्लीस पराद चैनल सब्सक्राइब करो दे शानल बेला एकन नो प्रेस करो तक हार इन्फोर्मेटी वीडियो दा नोटिफिकेशन थोड़े तक सब तो पहला पहुंसके इस इनल यीवीडियो अगर तो नो अच्छी लगे वी और आज किस ने कित आ? गुरु नानक दीर जी ने नेक्स प्रशन है, सिक्रतर तरम दे आखरी दे तारी गुरु कुन सान? ए रहे आञट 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 आट ए, शिरी गुरु गोविन सिंह जी गुरु गोविन सिंह जीद बच्पन्द ना की सी? गोविंद राय नेक्स पच्छन है शिरी गुरु गोविंद सिंग जी दे मामेदा की नासी मेहर चंद शिरी गुरु गोविंद सिंग जी ने कोट सवारी अते अस्तर शस्तर चुलान दी सिख्या किस्तों लेई इस जा आंसर है जी राजपूत बंजर सिंग नेक्स पच्छन है शिरी गुरु गोविंद सिंग जी ने रंग्रेटा गुरु का बेटा दा किताब किस नो दिता इस आंसर है जी जीवन सिंग नेक्स पच्छन है शिरी गुरु गोविंद सिंग जी द्वारा बनाए नगारे दा की नासी रंजीत नगारा नेक्स्ट प्रेशन है गुरु गोविंग्द सिंग जी ने केड़े दो हिंदू गरंथां दे अनुवाद कराए महापारत रमायन गुरु गोविंग्द सिंग जी ने पाउंटा साई विखे अपने दर्वार विच किन्य कवी सुबोशित सुशोबित किते इस अंसरा जी बवंजा 52 नेक्स्ट कोशन है गुरु गोविंग्द सिंग जी दा जनम कदो होया इस आँसर है जी शीरी गुरु गोविंद सिंग जी दा जनम बाई दिसंबर 1906 इस्वीनू होया गुरु गोविंद सिंग जी दा जनम कित्थे होया इस आँसर है जी गुरु गोविंद सिंग दा जनम पतना विखे होया गुरु गोविंद सिंग जी दे माता अते पिता दा की ना सी? इस आंसर है गुरु गोविंद सिंग जी दे माता दा ना शिरी गुरु तेक बहादर जी अते माता दा ना माता गुजरी सी नेक्स प्रशन है शिरी गुरु गोविंग सिंग जी दी दस्तार बंदी दी रसम कित्थे होई इस आंसर है शिरी गुरु गोविंग सिंग जी दी दस्तार बंदी दी रसम लखनौर विखे होई C. Next question है गुरु गोविंद सिंग जी ने फार्सी दी सिख्या किस्तों प्रापत की ती? Is the right answer है जी काजी पीर मोहम्मद दो Next question है शिरी गुरु गोविंद सिंग जी ने संस्क्रीट दी सिख्या किस्तों प्रापत की ती? Is the right answer है जी गुरु गौविंग सिंग जी दे किन्य सेहब जादे सन इस जी शीरी गुरु गौविंग सिंग जी दे चार सेहब जादे सन खाल्सा पंत विच शामिल होन दी पहली शर्थ की सी अमरत ग्रहन करके next question है खालसा बारे गुरु गौविंग सिंग जी दी परसिद कहावत केड़ी सी गुरु खालसा विच है अते खालसा गुरु विच है next question है गुरु जी ने केड़े केड़े चार किलियां दी उसारी करवाई इजांसरा जी अनंदगड, केसगड, लोगड, फतेगड next question है गुरु जी ने खालसा दी साजना कदों किती इजांसरा जी गुरु जी ने विसाख्की वाले दिन 1699 इसवी नु खालसा दी साजना किती पंज प्याराण दे नांद सो इजांसरा जी पाईड़े जैंग पाई तरम सिंग, पाई हिम्मर सिंग, पाई मोहकम सिंग, पाई साब सिंग नेक्स प्रशन है उत्तर खालसा काल किसनू केह जंदा है खालसा दी साजना तो बाद दे कालनू उत्तर खालसा काल केह जंदा है नेक्स प्रशन है गुरु जी कुदों जोती जोत समाए गुरु जी गुरु जी 7 अगस्त 1708 इस्वी नू जोती जोत समागे गुरु जी ने जफर नामा नामक खत किस नू लिख्या सी औरंग जेब नू शिरी मुक्सर साहिब दा पुराणा नाम की सी और आंसर जी खिदराना नेक्स प्रशन है गुरु जी दिया रचनामा वारे दसो जाप साहिब वचितर नाटक जफर नामा अकाल उस्तत सहस्तर नाम माला चंडी दी बार नेक्स प्रशन है बड़े साहिब जादे किस लड़ाई विच शहीद हो एसन नेक्स प्रशन है पंगानी दा जुद कदों लड़े गया ठारां सो अठासी इस वीदे विच अगला प्रशन है सीख तरम्दी रख्या दे लई फोज संगठन किसने किता इस उत्तर है किरपाल चंड नेक्स प्रशन है गुरु गोविंग सिंग जी नुँ नाहन विखे किसने बुलाया इस अंसरा जी मेदनी परकाशने नेक्स प्रशन है बंदा बहादर दा पहला नाम की सी मादो दास वेरागी नेक्स प्रशन है पारत नु इसलाम दी तरती कौन बनाना चंदा सी इस अंसरा जी औरंग जीव गुरु गोविंग सिंग जी नु गुरु मुकी दा ज्यान किसने दिता पाई सहब चंद अते पाई मती दास गुरु गोविंग सिंग जी दा उत्रा दिगारी कौन सी इस अंसरा जी गुरु गरंश सहब जी नेक्स राजी मल्टीपल चोईस कोशन पहला परशन है, गुरु गोविंग सींग जी ने किस साज सिख तरम नो अन्तीम रूप दित्ता ओैसल रैटए सौलांसो नडेनन में इस्वीनू अगला प्रशन है, गुरु गोविंग सींग जी ने किस दी नी रखी ओैसल रैटए आनश 플ाशा पंथदी नेक्स्ट प्रस्ट नमबर तिन है गुरु गोविंग सिंग जी दा जनम किते होया इस या रही टांसर जी पटना साहिब नेक्स्ट कोशन है खालसा पंथ दी साजना किते किती गई तो इस या रही टांसर जी अनन्दपूर साहिब Queshion No. 5 है मुक्तसर साहिब दा पहला नाम की सी तो इस दा रही टांसर है जी किदराना Next question है जफर नामा ना दा पत्तर गुरु गोविंग सिंग जी ने गुरु गोविंग सिंग जी दुआरा किस नू लिखिया गया तो इस दा रही टांसर है जी औरंग जेव नू Next question number 7 है कश्मीरी पंडत गुरु तेक बहादर जी नू कदों मिलना आए तो इस दा रही टांसर है जी 1675 स्वीदे विच Next question है गुरु गोविंग सिंग जी दी माता जीदा की नासी इस दा रही टांसर है जी माता गुजरी Question number 9 है गुरु गोविंग सिंग जी दे पिता दा की नाम सी तो इस दा रही टांसर है जी गुरु तेक बहादर जी Next question number 10 है गुरु गोविंग सिंग जी नू गुरु गद्दी कदों मिली तो इस दा रही टांसर है जी 1675 स्वीन Next question number 11 हिंदू तरमदी रख्या लई किस गुरू सहवान ने अपना बलिदान दिता तो इसा रही टांसर है जी गुरू तेक बहादर जी नेक्स्ट कोशन है गुरू गोविंद सिंग जी दे वड़ेश पुत्तरदा की नांसी तो इसा रही टांसर है जी अजीत सिंग नेक्स्ट कोशन नमबर थर्टीन है पंगानी दा जुद कोदों लड़या गया तो इस दे ओप्शन है 1686 इस विच शोलांसो नड़िनवे इस विच शोलांसो च्याट सारांसोच इस रही टांसर है जी 1686 इस विच नेक्स्ट है कोशन नमबर चोदा है किस दिवस नू 1686 इस विच खासा पंथ दी साजना किती गई तो इस रही टांसर है जी विच शोलांसो नड़िनवे इस विच खासा पंथ दी साजना किती गई खाल्सा दी साजना समें किन्ने प्यारें दी चौन किती गई इस रही टांस रहे जी पंच प्यारें दी नेक्स्ट कोशन नमबर 16 अमरत शकन तो बाद हर एक प्यारे दे ना नाल की लगाया गया सी इस रही टांस रहे जी सिंग अगला प्रेशन नमबर 17 खालसा इस्तरियां देना नालकी लगाया जन्दा है आप्शन थर्डा जी कोर नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर अठारा की खालसा मूर्ती पूजा विच विश्वाश रखदा है इस रही टांस रही नहीं अगला कोशन नमबर उन्नी है खालसा दोआरा किन्ने कके तारन करके जरूरी हुन्देहन खालसा दोआरा किन्ने कके तारन करके जरूरी हुन्देहन तो इस रही टांस रही पूजा अगला कोशन है बिलासपूर दे राजेदा की नामसी इस रही नामसी जी भीमचन कोशन नमबर इक्की है नदों दी लड़ाई कदों लड़ी गई तो इस दा रही टांसर है जी 1690 स्वीदे विच नेक्स्ट कोशन नमबर बाई है खालसा दी साजना समे तो लेके गुरु गोविंग सिंग जी दे दिहान तक दे समे बिचकार लड़ियां गईयां लड़ाईयां नो की केहा जन्दा है तो इस दा रही टांसर है जी उत्तर खालसा काल दियां लड़ाईयां इस नो केहा जन्दा है उत्तर खालसा काल दियां लड़ाईयां नेक्स्ट कोशन है गुरु गौविंग सिंग जी दुआरा किस जगा नू पैर रखन दी था कैके नवाजया गया तो इस दा राइट आंसरा जी पाउंटा साहिव नेक्स्ट कोशन है अननांदपूर साहिव दे दूजे जुद विच किन्ने सिक गुरु जी दा साथ शट के चलेगे नेक्स्ट कोशन नमबर पच्ची है अननांदपूर साहिव दे दूजे जुद विच चाली सिक गुरु गौविंग सिंग जी दा साथ शट के चलेगे उनना नू बाद विच गुरु जी ने की नाम दिता तो उनना नू नाम दिता इस दरही टांसर जी चाली मुक्ते अगला कोशन है कोशन नमबर ट्वंटी सिक गुरु गौविंग सिंग जी अपनी दस्तार विच की लगा के रख दे सान तो इस दरही टांसर है जी कलगी नेक्स्ट कोशन है गुरु गौविंग सिंग जी देश रदहालू गुरु जी नू की कहके याद कर दे हन तो इस दरही टांसर है कलगी दर दश्मेश नेक्स्ट कोशन है गुरु गौविंग सिंग जी दी रचना दी चोन करो बारा मा जाप साहिब आसादी बार अनन्द बानी तो जाप साहिब नेक्स्ट कोश्चन नमबर टॉंटी नाइन थे शिरी गुरु गुरंट साहिब जी नू गुरु गद्धी सौंप के गुरु गौविंग सिंग जी ने किस पावना नू पैदा किता आप्शन है समाजवादी ताना शाहि लौक तंतरी इना विच्च कोई नी थे जराइटांसरा जी लौक तंतरी नेक्स्ट कोश्चन है सरहिंद दे सुबेदार्दा की नासी तो जराइटांसरा जी वजीर खाँ next question है hate लिखियां विच्चों केड़ी लड़ाई पूरव खालसा काल नाल सबंदत है Q is the right answer है जी पंगानी दी लड़ाई next question है hate लिखियां रचना माचों केड़ी रचना गुरु गोजिन सिंग जी नाल सबंदत नहीं है Q is the right answer है जी आसां दी बार नेक्सक्ष्ट कोषण है पंच प्यारें दी चोन किस गुरू सहिवान दोआरा किती गई तो इस था राइट अन्सर जी गुरू गवंच सिंग जी दोआरा नेक्स्ट कोषण नमबर 34 है चन्डी दी बार किस गुरू सहवान दी रचना है गुरू गौविंद सिंग जी नेक्स्ट कुशन है गुरू गौविंद सिंग जी दे दो वड़े से ब्यादे किस लड़ाई विच शहीद होए कुशन नमबर थर्टी फाइब तो इस दा राइट आंसर जी चमकोर साहब दी लड़ाई नेक्स्ट कुशन नमबर थर्टी सिक्स है खालसा दी साजना किते किती तो खालसा दी साजना अननांदपुर साहब विच किती नेक्स्ट कुशन है जफर नामा नामक खत गुरू गौविंग सिंग जी ने नेक्स्ट कोशन नमबर 38 तो इस दा रही टांसरा ची 1680 इस्विद विच नेक्स्ट कोशन है गुरू गोविन सिंग जी ने मुंडली सिख्या किस्तों हासल किती तो इस दा आप्शन है जी उपरोग सारे इस दा आप्शन नमबर फोर्थ है काजी पीर मुहम्मद तो राजपूत बंजर सिंग तो पाई साहिब चन्तों नेक्स्ट कोशन फोर्टी वन है गुरू गोविन सिंग जी दा जनम किते होया पतना साहिब नेक्स्ट कोशन है गुरू गोविन सिंग जी सिख्छा दे किन्वे गुरू हन दसमे नेक्स्ट कोशन है गुरू गोविन सिंग जी दा जनम कदों होया तो इस दो रैइट अंसर जी बाई दिसंबर पस्ね स्क्राय गुरु जोर्ण सिंग जी दयाच दे इकलोते पुतर सन इस दो रैइट अंसर जी गुरु तेक भाधर जी दे नेइट दे गुरु गोविंग सिंग जी दा जनम समystem की नाम सी गोविंद राय नेक्स्ट कोशन है गुरू गोविंद सिंग जी नू फार्सी पाशा दी सिख्या किस ने दिती तो इस दा राइट आंसर है जी काजी पीर मुहम्मद नेक्स्ट कोशन है किस गुरू ने अमिर्थ शिका के खालसा पंथ दी स्थापना किती गुरू गोविंद सिंग जी ने नेक्स्ट कोशन है गुरू गोविंद सिंग जी दुवारा खालसे दे वलंटरियानों की नाम दिता गया इसड़ा रईट आंसर जी पांच प्यारे नेक्स्ट कोशन है गुरु गोविंग सिंख जी ने खालसा दे लेड़ेश दी मर्यादा जा परम्परा दी शिरुवात किती तो इसड़ रईट आंसर जी नौ कक्के दी मर्यादा जा परम्परा दी शिर्वात किती नेक्स्ट कोशन है गुरु जी दे केडे दो पुत्तर चमकोर साहब शहीद होए तो इस दा राइट आंसर है जी अजीत सिंग ते जुजहार सिंग नेक्स्ट कोशन है गुरु जी दोरा लड़ी उस लड़ाई दा नाम दसो जिस विस चाली मुक्ते शहीद होए तो इस दा राइट आंसर है जी इस दा राइट आंसर है जी मुक्त सर दी लड़ाई नेक्स्ट कोशन है गुरु जी पिच्छों खाल्सा दी अगवाई किसने किती तो इस दा राइट आंसर है जी बंदा सिंग बहादर नेक्स्ट कोशन है 54 गुरु गौविंग सिंग जी कित्थे शहीद होए तो इस दा राइट अंसर जी तक्त हजूर साहब नेक्स्ट कोशन है गुरु गौविंग सिंग जी कुदों शहीद होए तो इस दा राइट अंसर है जी सत अक्तूबर 1708 इस्वीच नेक्स्ट कोशन है गुरु गौज़निक सिंग जी तो बाद अगले गुरु दा दर्जा किस नो दिता गया तो इस दा राइट आंसर है जी शीरी गुरु गरंत साहिब जी नो नेक्स्ट कोशन है गुरु गौज़निक सिंग जी नो केड़ी पाशादा ग्यांसी तो इस दा राइट आंसर है जी पंजाबी अते हिंदी संस्कृत फार्सी और परोक्त सारियां पाशादा ग्यांसी जाने की पंजाबी अते हिंदी संस्कृत अते फार्सी नेक्स्ट कोशन है हेट लिख्यां विच्चों शिरी गुरु गौविंग सिंग जी दी रचना केड़ी है तो इस राइट आंसर है जी बचित्तर नाटक जफर नामा चंडी दी बार उप रोक सारियां ही जड़ियां नेक्स्ट कोशन है गुरु गौविंग सिंग जी दे दादा जी कौन सान तो इस दा राइट आंसर है जी गुरु हर गौविंद साहिब जी नेक्स्ट कोशन है चमकोर साहिब दे जुद कौदों होया तो इस दा राइट आंसर है जी स्तारां सो पांज इस्वीदे बिच तो फ्रेंट्स अगर तुन वीडियो अच्छी लगी है वीडियो लाइक और शियर जूर करना अगर तुसी इस चैनल दे नामे होते चैनल दो सब्सक्राइब परना नेक्स्ट पार्ट असे अगली वीडियो चो डिस्ट करांगे तनवात जैहिंद